नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे YouTube channel PK Sarkari Yojana पर। दोस्तों, आज हम EPS पेंशन धारकों के लिए यह खबर लेकर आए हैं। यह खबर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करें, बराबर में बेल आइकन है उसको भी प्रेस ज़रूर कर ले, ताकि आपको pension से रिलेटेड सभी जानकारी सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों, आपका समय ज़ाया नहीं करते हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, सरकार ने बताया है कि जो EPS पर लिमिट लगी हुई थी उसे हटाने की कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट में जारी है। दोस्तों, तो आपको बता दें कि एम्प्लॉय पेंशन स्कीम यानी EPS के तहत निवेश पर लगे कैंप को जल्द ही हटाया जा सकता है। इसको लेकर अब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। बताया जा रहा है कि जल्द ही इस पर फैसला आ सकता है। लेकिन इस सुनवाई और इस मामले का आपसे क्या लेना देना और इससे आपकी ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी जानकारी देंगे। आप हमारी वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। क्या आप EPS सीमा को हटाने का मामला इस मामले पर आगे बढ़ाने से पहले यह समझ लेते हैं कि आखिर ये पूरा मामला है क्या। दोस्तों, अभी अधिकतम pension योग्य वेतन पंद्रह हज़ार रुपये प्रति महीना तक सीमित है। मतलब आपकी सैलरी चाहे कितनी हो, लेकिन pension की कैलकुलेशन पंद्रह हज़ार रुपये पर ही होगी। इस लिमिट को हटाने को लेकर मामला कोर्ट में चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने 12 अगस्त को भारत संघ और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी EPFO की ओर से दायर याचिकाओं के उस बेंच की सुनवाई स्थगित कर दी थी, जिसमें कहा गया था कि कर्मचारियों की pension को पंद्रह हज़ार रुपये तक सीमित नहीं किया जा सकता। इन मामलों की सुनवाई कोर्ट में चल रही है। दोस्तों, जैसे जैसे हमें जानकारी प्राप्त होगी हम आप तक पहुंचाने की जल्द से जल्द कृपा करेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी सारी जानकारी चाहिए तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कर ले, बराबर बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आपको सबसे पहले पता चल सके। और दोस्तों, हम इस पर जल्द से जल्द आपको नई जानकारी प्रदान अवश्य करेंगे। धन्यवाद।